ओम्शी महाप्रग्य गुरवेरा महा जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन सत्य अहिंसा अने कांत को अर्पित जिसका तन्मन उस महाप्रग्य को वंदन जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन समय बीत रहा है चिंतन ये करना की वे सफल हो रहा है या असफल हो रहा है इस चिंतन के आधार पर आगम साहित में बतलाया गया अहम्मं कुण मानस से जो व्यक्ति धर्म का आचर नहीं करता उसका समय विफल होता है फलवान नहीं होता दम्मं चकुण मानस से सफला जन्ति राईयो जो धर्म का आचर नहीं करता है उसका जीवन सफल होता है ये एक आगमिक चंतन है हम व्यवहार के धरातल पर चंतन करें तो एक सुत्र और हमारे सामने आता है कि उद्यमं शाहशं धैर्यम और आगे तत्र देवस सहाय के आजमी अपने पुरुशार से सफल होता है जो पुरुशार करना नहीं जानता वह सफल नहीं होता कुछ लोग देवता की आराधना करते हैं साधना करते हैं कि देवता सहयोग करेगा हमारे कारिये में सहयता करेगा इस पर भी बहुत चिंतन हुआ तो चिंतन के बाहद एक निश्कर सामने आया का तत्र देवस सहाय के देवता सहाय कहां बनता है का उद्यमम पहली बात का जहां आदमी पुरुशार्श करता है उद्यम करता है वहां तो कोई देवता भी सहायता कर देता है जो निकम्मा है उसकी कोई देवता भी सहायता नहीं करता एक छात्र अच्छी पढ़ाई कर रहा था और बहुत सफल हो रहा था तो दूसरे छात्रों ने पूछा कि तुम सबसे आगे जा रहे हो बहुत सफल हो रहे हो इसका राज क्या है मैं भी बताओ तो उसने कहा मैं सरस्वती की साधना करता हूं आदा घंटा साधना करता हूं और फिर तीन घंटा पढ़ाई करता हूं मेरी सफलता का ये कारण है दोसे चातरों ने शोचा कि ये अच्छा हाथ में लग गया कि ये सरस्वती की साधना करता है इसलिए सफल हो रहा है उन्होंने भी सरस्वती की आरादना शुरू कर दी परिक्षा का समय आया सफल नहीं हुई उसके पास गए कि तुमने दोका दिया तुम कह रहे थे कि मैं सरस्वती की साधना करता हूँ पाठ पढ़ता हूँ हमने की हम सफल नहीं हुई है सब फेल हो गए तो उसने कहा भाईया ये बताओ कि सरस्वती की साधना तुमने की बाद में पढ़ा ही की या नहीं कि फिर जरूर क्या है जब सरस्वती की साधना कर रहे हैं तो जरूर कि अब अपने आप ही करेगी साधना का उसने कहा यहीं तुमारी भूल हो रही मैं साधना करता हूँ तो मुझे ये बोद मिलता है कि साधना करो साथ साथ में पुरुशार्ट करो उद्यम करो अपना उड्यम करो तब सफलता मिलती है और तुमने साधनाटो की आराधना की डेवी की और सम्किया नहीं तक्त्र देवो कोई सहाइक। वा देव कोई सहायक नहीं बनता आदमी अपने पुर्शार्थ पर व्रोषा नहीं करता पुर्शार्ट को कामे नहीं लेता एक बेल गाड़ी जा रही थी बर्सा का मोशम था और डल डल कीचड कीचड में फस गई अब जो गाड़ी का मालिक था नीचे उतरा और नीचे उतर कर और अपने इस्ट को याद करने लगा का हे देव आओ और मेरी गाड़ी को निकालो बार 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 बोल रहा है हे देव आओ और मेरी गाड़ी को बाहर निकालो नहीं कोई देव आया नहीं कोई गाड़ी बाहर निकली इतने में एक रहगीर उधर से गुजरा उसने देखा और कारे क्या मुरुकता कर रहा है कि तु उसने कहा तुम अच्छा नहीं कर रहे हो लो मैं तुम्हारी गाड़ी बाहर निकालता हूँ बलवान था शक्तिशाली था एक दक्का दियार गाड़ी बाहर निकल गई फिर का देखो यह ज्यान रखना जो काम हम कर सकते हैं उसके लिए कभी देव को याद नहीं करना पुर्शार थी इनका कोई सहयोग नहीं करता जो हम नहीं कर सकें ऐसी कोई स्थिती आ जाए तब तो ठीक है अन्यता अच्छा नहीं है बहुत प्रशिद बात है आचारी भद्र बाहू ने संग की सुरक्षा के लिए एक स्थोत्र का निर्मान किया कोई अनिष्ट सक्ती संग पर कछिनाई पेदा कर रही थी आपत्ती वर्शा रही थी उन्होंने स्थोत्र का निर्मान किया और वो सक्गहरम पासम जो भी पास करता देवता हाजर होता बिगन का निवारन कर देता अब आदमी कहां उप्यों करना चाहिए इसका बीवेक नहीं रखता एक वार एक महिला रसोई बना रही थी और देखा गाय प्रंगण में खड़ी है बच्छडा रसी को तोड़ कर भाग रहा है उसने पाठ पढ़ा स्तोत्र का जब किया और देव हाजर हुआ कहिए क्या काम है कह बच्छडा भाग गया उसे लाकर खुंटे पर बाढ़त ऐसी अने गटनाए हुई तब देव ने भी भद्र बाहु स्वामी से कहा कि महराज आपने ये क्या कर दिया हमारा तो अब यूपियोग एक तो बच्छडा बानने कार और और भी कुछ उपियोग घर की सफाई करो ये करो वे करो हो रहा है ये क्या आपने किया तब स्तोत्र को बदल दिया और वे पाठ भी उसे बंद कर दिया अपने पुरुशार्थ के बिना कहीं भी सफलता नहीं मिलती सफलता का पहला सुत्र है अपना पुरुशार्थ हम अपना पुरुशार्थ करें पुरुशार्थ पर वरोशा करें दार्सनिक द्रिष्टी से देखें तो जैन दार्सन का भगवान महावीर का एक प्रमुक्षिद्धान तरहा पुरुशार के द्वारा हम बहुत बदल सकते हैं बहुत परिवत्न कर सकते हैं जो लगता है कि यह नहीं बदल सकता उसकों भी बदल सकते हैं सो में दो चार घटनाओं की बाद छोड़ दें किन्तु पिचानवे प्रतिशत घटनाओं में हम परिवत्न कर सकते हैं अपने भग्य को बदल सकते हैं अगर भग्य अच्छा है पुरुशार्थ नहीं तो भग्य कमजोर हो जाएगा भग्य कमजोर है और अच्छा पुरुशार्थ है तो भग्य भी बलवान बन जाएगा हमारी हाथ में है और इसी शिद्धन्त के आधार पर आत्म कर्थित्व के शिद्धन्त पर कहा गया कि अप्पा कत्ता विकत्ता ये आत्मा ही शुब्दु करने वाली है दूसरा कोई करने वाला नहीं है स्वयंग आत्मा ही करने वाली है इस मर्म को हम समझने का प्रेत्न करी कि अमारे भग्य का निर्मान कोन करता है कोई देवता अमारे भग्य का निर्मान नहीं करता कुछ सहयो कर सकता है भग्य का निर्मान स्वयं व्यक्ति ही करता है अपना कार्म, अपना धर्म, अपना भग, सारा अपना अपना है पराया कोई काम नहीं देता इसलिए हमारा अपने पुरुशार्ट पर भरोशा होना चाहिए जो अब्यक्ति पुरुशार्ट करना नहीं जानता अथ्वा गलत पुरुशार्ट करता है दोनों बाते है या तो पुरुशार्ट करना नहीं जानता अथ्वा करता है तो गलत दिसा में करता है दोनों सफल नहीं हो सकते सफलता के लिए जरूरी है पुर्शार्थ करे और सही दिशा में हमारा पुर्शार्थ हो तो हो शक्ता है आप दुनिया के इतिहास को देखे ऐसे गरीब लड़के साधान घर में पैदा हुए लड़के कहां पहुंच गए बहुत बड़े बड़े लोग हुए हैं कोई सब बड़े घरों में नहीं हुए अब बड़े घरों में तो पैदा होना ही मुश्किल है बांका बातावरनी अच्छा नहीं होता कोई अच्छा आदमी जनम सके बहुत कफिन बात है बहुत साधान घरों में पैदा हुए और अपने पुरुशार्थ के द्वारा पे महान बने हैं आज हिंदुस्तान का रष्ट पती जो बैज्यानिक भी उच्च कोटी का रष्ट पती है किसी अरब पती के घर में नहीं जनने एक मच्छवारे के घर में जनने और बड़ी मुश्किल से पढ़ाई की खाने को भी पूरी व्यवस्था नहीं थी पूरी रोटी भी नहीं मिलती थी इस अवस्था में किन्तु पुरुशार्थ किया और यक्ठी आगे आगे एक नहीं हजारों हजारों जो बड़े बड़े लोग हुए उनका ये इतिहास है इसलिए ये सिद्धान्त हर यक्ठी के मन में रमा हुआ रहे कि मैं अपने पुरुशार्थ के द्वारा अपने भग्य का निर्मान कर सकता हूं दूसरा कोई मेरे भग्य का निर्मान नहीं कर सकता सहयोग भी दे सकता है पर कब दूसरी बात बतलाई सफलता के लिए साहस है जिसमे वह सफल हो सकता है कमजोर आजमी सफल नहीं हो सकता जिसमें मनोबल नहीं जिसमें सहस नहीं वह आगे नहीं बढ़ सकता और सफल नहीं हो सकता सहस बहुत जरूरी होता है इसके साथ एक गतना जूरी के की एक चोर चोरी कर रहा था पकड़ा गया गाओं को पता चला तो गाओं के लोग पीछे दोड़े और पुलिस को पता चला तो पुलिस भी पीछे दोड़े आगे आगे वे जा रहा है पीछे लोग दोड़ रहे हैं पुलिस की आदमी भी दोड़ रहे हैं उसने देखा अब तो मैं आगे जा नहीं सकता पकड़ लिया जाओंगा रास्ते में एक डेवी का मंदिर आया उसने सोचा ये अच्छा है मंदिर में गुस गया और बोला मा बचाओ पीछे लोग आ रहे हैं पकड़ने तुम बचाओ कोई योग ऐसा बना होगा देवी खुस हो गई और बोली कि जाओ और मेरी प्रतिमा के पीछे छिप जाओ पैर इतने ठंबे हो गए अब मैं तो चल नहीं सकता नहीं जा सकता तुछ ने कहा कि जब लोग आए तो दर्वजा बंद कर देना कि मा मैं तो चल नहीं सकता दर्वजा बंद कर नहीं सकता हाथ भी निकम में हो गए तो देवी ने कहा चलो कोई बात नहीं एक काम करो कि जब वे आए तो हला कर जा हला मचाओ कि मा मेरे तो कंठ रुख गए मैं तो कुछ नहीं कर सकता तब आखि देव गोली ऐसे नपोसक्त की सहाइता मैं भी नहीं कर सकती ऐसे कलीब आद्मी की सहाइता मैं नहीं कर सकती जिसमें साहस नहीं अपना मनोबल नहीं संकल्प शक्ती नहीं उसकी कोई दुनिया में सहायता नहीं करता बहुत लोग कहते हैं मैं बड़ा दुखी हूँ मुझे भी कुछ बाई मिले यहां सरदार सेर्में का कि बहुत दुखी हूँ उन्हें का दुखी अपने आप हुए दुखी होने का कोई कारण नहीं है उद्यम और शाहस और तीसरा धाईरी है उद्यमं शाहसं धाईरीव जिसमें उद्यम है जिसमें शाहस है और जिसमें धाईरी है प्रतिक्षा करने की शक्ती है आज वीज बोयर आज ही फल नहीं चाहता धैरी रखने जानता है कि जो आज शुरू किया है फल आएगा बर्ष बाद, दो बर्ष बाद, दस बर्ष बाद पुरानी जमाने में कहा जाता था बारे बर्ष आम वो फड़े आम लगेगा बारे बर्ष के बाद इतनी पृतिक्षा करना जानता है जिसमें इतना धैरी है वे विक्री सफल हो शकता है तीन इतने बड़िया सुत्र हैं सफलता कि उद्यम, शाहश और धैरी नहीं तो कोई उद्यम करता पुर्शार्थ नहीं करता निकम्मा रहता है आलश्य है प्रमाद है या नसा खोरी है सराब पीली दिन भर पड़ा रहता है या और कोई नसा कियार पड़ा रहता है पुर्शार्थ नहीं है अथवा बीर्य सक्ती नहीं है जो एक ओज उर्जा बीर्य की सक्ती होनी चाहिए वे भी नहीं है तो आज मी पुर्शार्थ नहीं कर सकता काम नहीं कर सकता सबसे ज़्यादा आवश्यक है उर्जा बिजली है पंखा चलता है बोल रहा हूँ माई काप तक पहुंचा रहा है बिजली है उर्जा है उर्जा नहीं हो तो काम नहीं हो सकता आज मी बिकलत को जानता है कि सूर्य है तो प्रकास उर्जा प्रकास हो रहा है सूर्य के भाव में अनेक साधन बनाई दिया जलाया मौमबत्ती जलाई लालते नादी आदी अनेक साधन किये और वह नहीं है तो एक उर्जा पेदा करने का यंत्र भी बना दिया जेनरेटर जेनरेटर उर्जा या प्रकास को जेनरेट करता है उसते प्रकास मिलता है हम भी अपनी शक्ती को उर्जा को पैदा कर सकते हैं कर सकते हैं पर करते नहीं है इसका कारण उपाय को नहीं जानते जो उपाय को नहीं जानता वै कुछ भी नहीं कर सकता सफलता के लिए बहुत जरूरी है उपायक यहोना उपाय को जानना कि यह कम कैसी हो सकता है इसका उपाय कैसी है हम उपाय को जाने जिन लोगों ने सचाई को समझा है कि पुरुसार्थ के बिना सफलता नहीं मिलती वे लोग कभी पूर्शार्थ से जी नहीं चुराते मैं तो अपना अनुहो कह सकता हूँ हमने यात्राएं की यात्राएं तो पहले भी की करते रहे किन्तु इस अवस्था में साइट पहली यात्रा हमारी बहुत लोग कम करते हैं हमारी सादू भी आचारियों की भी कम हुई है इस अवस्था में आज वे नौहे दसक्त में असी वर्स के बाद यात्रा करने का साइट सभग ये मुझे मिला है पर मैंने देखा कि यात्रा में कितनी सफलता मिलती है कैसा वातावर्ण बनता है देखने वाले ही जान सकते हैं दूसरे कलतना भी नहीं कर सकते कैसा वातावर्ण बना और कभी मुझे ये नहीं लगा कि ये तो तेरा पंथी है ये जैन है ये स्तानेगवासी है ये दिगंबर है या ये ब्रह्मन है ये क्सत्री है पता ही नहीं चलता ने कभी हम पूछते और ने कभी वे बतलाते ऐसा लगता आदमी है और मनुष्यों की इतनी भारी भीड कि आप भी कल्पना नहीं कर सकते कि कितने लोग कहां से कैसी आते इसका निश्कर्ष यही निकाला कि पुरुषार्थ और सफलता दोनों साथ चलते हैं आलस्ते में बैठे रहो आराम से बैठे रहो सफलता नहीं मिलती मैंने अनिक वार शोजा कि तेरा पंद का आचारी बहुत सब्तिशालिभ होता है क्योंकि ऐसा अनुशासन और बिनीत संग किसी धर्म गुरु को साथ उदाहन दूं तो भी मुझे दृष्टी में नहीं आ रहा इतने शिष इतने बिनीत और इतने सहयोगी मिलना मुश्किल है तो वह तो मज़े से आराम से बेठा बेठा खूब आन ले सकता है क्यों स्रम करे और क्यों यात्रा करे क्यों गर्मे में गाओं में घूमे जरूरत क्या है अभी तो गर्मी शुरु होगी सामने गर्मी है और आज जैसी सड़क आयर गर्मी आये तो गुम्ना तो बड़ा मुश्किल होता है बड़ा कथिन होता है पर क्यों एक सिध्धान हमने आचारे भिक्षू से शीखा सुना समझा जानते भी हैं कि वे 77 वरस की अवस्था में पिहार भी करते थे स्वरगवा से कुस्तमय पूर गोशरी भी जाते थे और दूर जंगल में भी जाते थे और खड़े खड़े प्रतिक्रमन करते थे जब संतों ने प्रार्ष्णा की कि गुरुदे आपकी अवस्था काफी है अब बेट बेट कर प्रतिक्रमन किया करें आचेयरे धिक्सों ने कहा कि तुम समस्ते नहीं होगा मैं खड़े खड़े करता हूँ तो आने वाले हमारे संत बेठे बेठे तो करेंगे और मैं बेठे बेठे करूँगा तो मुनी मराज आने वाले लेते लेते प्रतिक्रमन करेंगे एक कितनी दूर दर्षिता थी कभी पुरुशार्थ करें हम पुरुशार्थ करें तो उसका परिनाम होगा और मैं मानता हूँ कि सफलता में सबसे बड़ी बाधा आलस्य है आलस्य आदमें या सुविदाबाद और आराम तलवी साइद पंडित नेरु ने कभी का था आराम हराम उन्होंने का उसे दोस्ताब्धी पहले तो हमारे संग में तो ये चलता था कि आराम बहुत बड़ा हराम है आराम हराम हराम है आराम मत करो स्रम करो पुर्शार्थ करो अपनी सक्ती का नियोजन करो और भगवान महावीर का एक सुन्दर वाक्य है बीरियम नो निगू है बीरिय को गोपन मत करो यानि सक्ती को छिपाओ मत सक्ति का उपयोग करो उसे छिपाओ मत एक इतना सुन्दर सुत्र मिला मैं मानता हूं धरम के इन बहु मुल्य सुत्रों को कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में धारन करे अपनी सक्ति को छिपाए नहीं सक्ति को पूरा काम में ले नियोजन करे तो सफलता तो अपने आप मिलेगी सफलता के लिए कहीं आपको दर्वाज़क पर दस्तक देने की जरूरत नहीं है अपने आप आएगी केवल अपनी सक्ति का नियोजन करो छिपाओ मत जो कर सको वह काम करो तो ये सफलता के तीन सुत्र जिनकी चर्चा की उद्यम, शाहर्ष और धैरी और इनका उपाई जाने उद्यम कैसे करें हमारा साहर्ष कैसे बढ़े और हमारा धैरी कैसे बढ़े इस उपाई की समिक्षा करें तो हर आदमी सफल बन सकता है यह मत मानो का करोड़ पती के घर में जन्मा वै तो सफल हो जाएगा और गरीब के घर में जन्मा वै असफल हो जाएगा यह बरांती निकाल दो सचाई तो यह है का करोड़ पती के घर में जन्मा असफल होए तो आश्चेरी की बात यह नहीं तो प्राइच असफ़ल होने वाले ही प tooth रहते हैं शिदाधन मिलता है तो असफ़ल होने का रास्ता है और गरीब के घरमी है उसे शिदाधन नहीं मिलता तो वह पुरशार्गत करता है तो उसके सामने सफ़लता का रास्ता रहता है इसलिए इस आगम बक्य को सदा ज्धान में रखो अप्पा कत्ता भिकत्ता है मेरी आत्मा ही शुक्डुक करने वाली है इसलिए मैं आत्मा को आत्मा को शहा इक्त करने वाले शिद्धंतों को शुत्रों को समझ कर अपना पुरुशार्थ करूं Aum Araf ओम स्री महाप्रग्य गुरु वे नमा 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 ओम स्री महाप्रग्य गुरु वे नम झाल झाल